Hello everyone, welcome back to your own channel Wealth Saga, second of January 2024। दोस्तों कल के दिन हमने स्टडी किया था कि मार्केट एक वीक नोट पे क्लोज हुई है, लेकिन क्लोज उसी लेवल पर हुई थी जिस लेवल पर ओपनिंग हुई थी। आज मॉर्निंग में हमने डिस्कस किया था कि forty eight thousand, forty eight thousand नहीं, forty eight thousand fifty is a very very crucial level. In fact अगर आप देखें तो मॉर्निंग में बहुत ही जल्दी 48,000 के लेवल्स को इस कैंडल ने ब्रीच कर दिया था। आपने उस पर एंटर किया, अच्छी बात है, नहीं एंटर किया तो एक ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल ग्रीन रीट्रेसमेंट की कैंडल बनी थी, उसमें तो एंटर करना बनता ही था और हमने प्रिसाइजली उसी पे एंटर किया था। एंड we bought 47,800 का पुट ऑप्शन और वो in you know in the money तो हुआ ही हुआ है। अगर आप देखें तो 47,700 के लेवल्स पर डे लो पर बैंक निफ्टी क्लोज हुआ है। इनफैक्ट निफ्टी 50 पे थोड़ी रहम तो रिलायंस की रही, जिसके चलते Nifty 50 was slightly, slightly under control. Otherwise Nifty bank तो बिल्कुल बुरी तरह से गिरता हुआ दिखाई पड़ा। मिड कैप स्मॉल कैप में थोड़ी सी बाइंग हो रही थी। इसको दोस्तों काफ़ी सारे लोग रिलेट कर रहे हैं कि जो drivers association all, all across India जो बंद रखे हुए हैं, जो प्रोसेशन चल रहे हैं, you know उसको, उसको उसके कारण मार्केट में गिरावट हो रही है दोस्तों। तो uh, ये बात काफ़ी हद तक रिलेट भी आप सही कर सकते हैं, क्योंकि, uh, क्योंकि अगर ड्राइवर्स ही हड़ताल पे रहेंगे, बंद रहेगा तो चीज़ें भी महंगी हो जाएंगी। ऑफ कोर्स अगर चीज़ें महंगी हो जाएंगी तो इकोनॉमी पे तो निगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा। साथ में काफ़ी सारे लोग इसको बीजेपी की 2024 की विक्ट्री से भी एसोसिएट कर रहे हैं। विक्ट्री क्या, उनका मानना यह है कि इससे बीजेपी, बीजेपी को काफ़ी नुकसान भी पहुंच सकता है। तो ये गवर्नमेंट बहुत ही स्ट्रिक्ट नॉर्म लेकर के आई है कि you know जो भी एक्सीडेंट करने वाले जो ड्राइवर होते हैं वो जनरली क्या होता है, हिट एंड रन करके चले जाते हैं। तो as per new law road accident करने वाले करके जो भागने वाले ड्राइवर हैं उनको टेन ईयर्स तक की इम्प्रिजनमेंट हो जाता है, हो सकता है, हो सकता है टेन ईयर्स तक का इम्प्रिजनमेंट और अप्रॉक्सीमेटली सेवन लाख तक का फ़ाइन भी हो सकता है। और ऑल्दो गवर्नमेंट ने बोला है कि अगर विक्टिम को हॉस्पिटल तक छोड़ के जाते हैं तो इस सज़ा कम भी हो सकती है। लेकिन दोस्तों people who are into full time driving, जिनका इनका प्रोफेशन ही ड्राइविंग है, तो उनको लगता है कि ये तो बड़ी ही रिस्की चीज़ है, क्योंकि जब हमें चलना ही रोड पे है तो अगर बाई चांस कोई एक्सीडेंट हो जाता है साल में खुदा ना खास्ता, तो फिर तो उनकी पूरी लाइफ ही गई है ना, क्योंकि ten years is a very very long time. So government ने दोस्तों अपने हिसाब से, अपने दिमाग से, अपने विजडम से ये लॉ निकाला है, लेकिन लोगों के अपने खुद के कंसर्न है। एनीवे दोस्तों बात करते हैं हम लोग ग्लोबल मार्केट्स की। तो गिफ्ट निफ्टी ट्रेड कर रहा है twenty seven point five, twenty seven point five points down. इसके अलावा बात करें हम लोग यूरोपियन मार्केट्स की, तो वहाँ पर भी नेगेटिविटी दिखाई पड़ रही है। डाउ जोन्स का फ्यूचर भी डेढ़ सौ परसेंट डाउन, डेढ़ सौ पॉइंट डाउन है। वैसे दोस्तों व्हाट इज़ योर व्यू, आपका व्यू क्या है कि गवर्नमेंट की तरफ से लिया जाने वाला ये आप जो हिट एंड रन का जो ये नया लॉ है तो what do you feel, is it, is it justified और is it over kill? मतलब आपको क्या लगता है, ये ज़्यादा हार्श है या फिर आपको what is your view, you can let me know in the comments. तो सो बात करते हैं हम लोग आज के मार्केट ब्रेथ की आउट ऑफ 2000 स्टॉक। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि आज के दिन गिरने वाले स्टॉक ज़्यादा थे, तो ऑफकोर्स ये तो बात सिंपल सी है, फैक्ट है कि मार्केट में जिस प्रकार की गिरावट थी स्पेशली बैंकिंग सेक्टर के stocks में, तो आपको ब्रॉड बेस सेलिंग दिखाई पड़ रही थी। और प्राइमरली ऑटो सेक्टर के stocks में, क्योंकि कल के दिन हम लोगों ने ऑटो सेक्टर के ऑलमोस्ट सभी stocks के चार्ट्स को स्टडी किया था और ये चीज़ फाइंड आउट किया था कि सारे के सारे stocks अब रिजल्ट्स तो ठीक आए हैं, लेकिन रिजल्ट्स के अगेंस्ट stocks बहुत ज़्यादा रनअप कर चुके हैं। ये चीज़ हम लोगों ने कल शाम को डिटेल में स्टडी करी थी। आज के टॉप गेनर्स के बारे में बात करें, Adani port was 3% up. Adani port में बहुत ही अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ भी है, आगे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा Divi's lab, Sun Pharma, Coal India, Cipla were the other top gainers. Top losers के बारे में बात करें दोस्तों तो Eicher Motors, M and M, M and M देख रहे हैं आप, एम एंड एम के अलावा भी you know ये दो तो टॉप तो लूज़र थे ही थे, बाकी सारे ऑटो सेक्टर के stocks में भी आपको प्रेशर दिखाई पड़ रहा था, including UltraTech cement, Larsen and Kotak Mahindra bank. अब ये सारे stocks रिसेंटली अच्छा खासा रनअप भी कर चुके थे। फॉर एग्जांपल अगर आप देखें तो टाटा मोटर्स जैसे स्टॉक ऑल टाइम हाई पर चल रहे हैं, Tata consumers, Divi's lab you know आठ आठ सात सात आठ आठ परसेंट भाग चुके हैं, Hindalco has run up six percent, Coal India has run up six percent in last one week. Last एक हफ्ते में जहां पर अंडर परफॉर्मेंस है, जहां पर प्रॉफिट बुकिंग है, उसमें लीड कर रहा है Eicher Motors around four and half percent down. इसके अलावा Infosys, L T I M, I C I C I bank and Larsen are the other top under performers. अब दोस्तों सवाल यहाँ पर उठता है कि मार्केट क्या एक्यूमुलेट कर रही है, what is market accumulating. So दोस्तों मार्केट सेफ stocks में बेट कर रही है, उनको एक्यूमुलेट कर रही है, stocks like I T C, stocks like Bajaj Finserv, stocks like Larsen, Infosys and Tata Steel. मेरे साथ दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें कि इनमें से कौन सा स्टॉक है जिसको कि नो सेफ बेट कहा जा सकता है, सो मेरे हिसाब से Infosys is a great bet, great pick. Larsen again, but Larsen बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड हो गया है। हाँ, second stock can be I T C, क्योंकि मेरे हिसाब से I T C has a very very long way to go. So दोस्तों ये अगर आप देखें तो निफ्टी 50 में भी रीट्रेसमेंट की पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा दिखाई पड़ रही है। Now if you see, Nifty 50 has already left its upper band और धीरे धीरे अपने मीडियन की तरफ आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। And this median is nothing but 21,250 levels, और ये लेवल्स you know around 400 points की गिरावट आपको uh, लाता हुआ दिखाई पड़ सकता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज सिंगल हैंडेडली, सिंगल हैंडेडली सिर्फ रिलायंस ही था जो कि समहाउ निफ्टी 50 को सपोर्ट करा हुआ था। अदरवाइज अगर, अगर आप मार्केट को देखें इंक्लूडिंग निफ्टी बैंक, तो निफ्टी बैंक ऑलरेडी अपने मीडियन पे रिट्रेस कर चुका है, which is which is exactly at 47,710 levels. क्योंकि ऊपर के लेवल पे दोस्तों 48,600 के लेवल्स इंपॉर्टेंट लेवल्स थे। अगर मार्केट को ऊपर जाना था तो इसको ब्रीच करना था, बट अल्टीमेटली मार्केट इसको ब्रीच नहीं कर पाया तो नीचे की तरफ पे स्लाइड होना शुरू हो चुका है। अगर आप पूछे कि आ, क्या पॉसिबिलिटी है, तो दोस्तों अगर ये मीडियन ब्रीच हो जाता है तो आ, बहुत ज़्यादा बहुत स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है कि Nifty bank will slide down towards its lower band, और lower band is nothing but around forty forty six thousand three hundred, forty six thousand five hundred levels. तो अगर ये जो लेवल है क्रूशियल लेवल है 47,700, अगर 47,700 कल के दिन अगर ब्रीच हो जाता है तो दोस्तों यहाँ से आपको करीब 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 हज़ार बारह सौ पॉइंट की गिरावट आपको और एक्सपेक्ट करनी चाहिए। आज that is second of January के F I I D I data को देखें तो आज के दिन डी I I's ने सेलिंग करी है 1959 करोड़ वर्थ ऑफ stocks की और एफ I I's की तरफ से बाइंग हुई है 1602 करोड़ की। तो एफ I I's की तरफ से सरप्राइजिंग आज के दिन बाइंग है और प्रॉफिट बुकिंग हुई है अच्छी खासी from the side of D I Is. एक बार ऑप्शन डेटा पे भी नज़र डाल लेते हैं दोस्तों। कल के दिन भी हमको कल के दिन भी काफ़ी एग्रेसिव पोजीशन बनी हुई दिखाई पड़ रही थी। Now if you see Nifty 50, so आज के दिन भी हम लोग को एग्रेसिव कॉल राइटिंग की पोजीशंस दिखाई पड़ रही हैं। पुट कॉल रेशियो 0.76 और एट द मनी पर बहुत ही बम्पर कॉल राइटिंग की पोजीशंस हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि मार्केट में जो प्रेशर है वो आगे भी कंटिन्यू रहता हुआ दिखाई पड़ेगा। एट द मनी मतलब अगर आप देखें तो 21,500, 21,600, 21,700 तीनों लेवल्स पर एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कॉल राइटिंग दिखाई पड़ रही है। पुट राइटिंग ज़्यादा अग्रेसिव है नहीं, जो भी है थोड़ी सी नियर एट द मनी है। अदरवाइज you know अगर आप देखें सो 21,500 के लेवल्स अगर टूटे तो फिर तो भाई यहाँ पर कोई भी मेजर पुट राइटिंग नहीं है। सो ओवरऑल एक बेरिश पोजीशन बनती हुई दिखाई पड़ रही है निफ्टी 50। वहीं बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी में भी हमको सिमिलर काइंड ऑफ डेटा ही दिखाई पड़ रहा है। If you see put call ratio is 0.51, but अगर बैंक निफ्टी कल के दिन भी गिरता है तो पुट कॉल रेशियो 0.51 से भी नीचे चला जाएगा। तो जब भी दोस्तों ये इस तरह का डेटा आ जाता है तो मैं हमेशा आपको क्या बोलता हूँ कि जब कभी भी put call ratio 0.50 that is you know extremely extremely over sold zone पे चला जाए तो फिर वहाँ से आपको बाउंस बैक की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। तो दोस्तों बैंक निफ्टी में जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे कल के दिन अगर कोई भी सडन फॉल होती है या फिर गैप डाउन ओपनिंग होती है तो फिर आपको एक sudden bounce back because of short covering definitely expect करना चाहिए। पुट कॉल रेशो क्योंकि जैसा कि आप देख पा रहे हैं 0.51 पहुंच गया है। कल के दिन कोई भी शार्प फॉल होकर के put call ratio can go as low as 0.3, 0.35। अगर ये जाता है तो वहाँ पर पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है कि एक शॉर्ट कवरिंग की, एक प्रॉफिट बुकिंग की by the short by the shorters. और as you can see here, जैसा कि आप देख भी पा रहे हैं कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो कॉल राइटिंग हो रखी है वो हो रखी है 47,800 के आसपास। तो अगर बाई चांस मार्केट बैकफायर करता है और 47,800 के लेवल्स नो अगर रीच होते हैं तो वहाँ पर आपको एक इंटेंस शॉर्ट कवरिंग भी दिखाई पड़ सकती है। So you know market is market is looking showing pressure, market pressure दिखा रहा है, but kind of over sold zone पे बैंक निफ्टी चला गया है in past three to two to three days.
लेकिन दोस्तों मार्केट में जो लाइव प्राइस एक्शन होता है उसको स्टडी करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि अल्टीमेटली मैं जो आज बता रहा हूँ ये बता रहा हूँ मैं आपको no end end of the day analysis. लेकिन अल्टीमेटली जब ट्रेड लेना होता है दोस्तों तो उस समय आपको करंट मार्केट में जो प्राइस एक्शन दिखाई पड़ रहा है उसके हिसाब से ट्रेड लेना होता है। क्योंकि अल्टीमेटली अगर आप देखें तो मॉर्निंग में जिस समय हमने एंट्री ली है उस समय भी मार्केट में वीकनेस थी, लेकिन हम लोग ने एंट्री कब ली? We did not enter जब मार्केट ने अपना इंपॉर्टेंट लेवल ब्रीच किया। हम लोग ने एंटर कब लिया? जब मार्केट ने रिट्रेस किया और उसके बाद फ्रेश फॉल का साइन दिखाना शुरू किया। तो that's the precise entry which you have to time. दोस्तों बात करते हैं हम लोग कुछ स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ की। सबसे पहला स्टॉक है कोल इंडिया, जिसका कोल का supply all time high volume 98 million tons you know पहुंच गया है, जो कि uh, पिछले साल के कंपैरिजन में 31% ऊपर है। अब दोस्तों ऑल टाइम हाई की अगर सप्लाई है तो you should not be surprise कि स्टॉक जिस प्राइस पे ट्रेड कर रहा है वो प्राइस वॉज 2015, 2014, मतलब आज से 10 साल पहले के प्राइस पे कोल इंडिया का प्राइस भी चल रहा है। So it is nothing, it is nothing कि बहुत ही अच्छा काम है और बहुत ही अच्छा प्राइस है, बहुत अच्छी वैल्यू मिल रही है। दोस्तों इस समय स्टॉक भी अपने दस साल के हाइस पे चल रहा है, तो यहाँ पर मेरे हिसाब से uh, कोई बहुत ज़्यादा वैल्यू स्टॉक ऑफर नहीं कर रहा है, बट मेरे हिसाब से जो पॉजिटिव मोमेंटम है वो आगे भी कंटिन्यू होता हुआ दिखाई पड़ेगा, क्योंकि इंडिया में पावर की डिमांड बढ़ती रहेगी, बढ़ती ही जाएगी, और इंडिया में कोल के अलावा कोई मेजर नेचुरल रिसोर्स है नहीं जिससे कि you know जिससे कि पावर को जनरेट किया जा सके, और न्यूक्लियर पावर पे हमारा ज़्यादा विश्वास है नहीं। तो हमारा मतलब कंट्री का, कंट्री ने उसको इतना ज़्यादा टैप नहीं किया है। नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों जिस पे कि आपकी नज़रें होनी चाहिए, स्टॉक का नाम है क्वेस कॉर्प। अब क्वेस कॉर्प को तीन सौ करोड़ का जीएसटी का, मेरा इनकम टैक्स का डिमांड आया था तीन सौ करोड़ का, थ्री हंड्रेड करोड़। अब दोस्तों मुझे पता नहीं हो चल रहा है कि ये इनकम टैक्स और जीएसटी वालों को क्या हो गया है कि इतनी ज़्यादा ज़बरदस्त डिमांड क्यों दे मतलब मांग रहे हैं सबसे। बट एनीवे, और अगर आप देखें तो तीन सौ करोड़ का जो डिमांड था वो रिड्यूस होकर के वन हंड्रेड फोर्टी वन करोड़ रह गया है। सो सीधे सीधे अगर आप देखें तो वन हंड्रेड फिफ्टी नाइन करोड़ का इनको, भाई सिंपल चीज़ है, a penny saved is a penny earned. तो अगर ये 159 करोड़ उन्होंने नेगोशिएशन से या फिर डॉक्यूमेंटेशन से किसी भी तरीके से इसको you know save किया है, so this is a money saved, otherwise सीधे सीधे गवर्नमेंट के खाते में जानी थी। I think this this should be taken positively by the market. Stock के बारे में बात करें तो स्टॉक आज करीब तीन परसेंट के आसपास डाउन था। आ, नहीं ये तो वीकली चार्ट है, तो स्टॉक थोड़ा सा नेगेटिव जरूर दिखाई पड़ रहा था, बट मेरे हिसाब से market should take this news positively और स्टॉक में आपका पॉजिटिव मोमेंटम कंटिन्यू होता हुआ दिखाई पड़ेगा। पॉजिटिव न्यूज़ और पॉजिटिव मोमेंटम की खबर तो है अडानी पोर्ट में, जिसमें कि पिछले साल के कंपैरिजन में, पिछले साल से अगर कंपेयर करें तो पिछले साल के कंपैरिजन से 42% का कार्गो वॉल्यूम में जंप आया है। और कंपनी ने दोस्तों हर बार ये बोलती है, company always says and confirms कि दोस्तों ये तो शुरुआत है। अडानी पोर्ट हैज सेड कि targeting over 400 million tons of cargo volume in F Y और इसका मतलब ये है कि Adani port will continue to remain on fire. जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि अडानी पोर्ट ने अभी रिसेंटली अपने अपने वन वन थाउजेंड के लेवल्स को ब्रीच किया था। बहुत ही ब्यूटीफुल प्राइस एक्शन दिखाई पड़ रहा है। स्टॉक ने ब्रेकआउट किया, रीट्रेस किया और फिर से अगर आप देखें तो अपने इंपॉर्टेंट क्रूशियल लेवल 1100 के लेवल्स को ब्रेकआउट करने के लिए तैयार है। Stock is looking very very strong. जिनके पोर्टफोलियो में स्टॉक है इट्स अ स्ट्रॉन्ग होल्ड। दो पेनी स्टॉक हैं दोस्तों, एक में बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है और एक में नेगेटिव। पहले नेगेटिव न्यूज़ के बारे में बात कर लेते हैं। स्टॉक का नाम है वोडाफोन आइडिया। अब दोस्तों स्टॉक रिसेंटली अच्छा खासा भाग रहा था क्योंकि इस प्रकार के र्यूमर्स थे मार्केट में, क्योंकि market buys on rumour and sells on news. तो र्यूमर ये थी कि कंपनी इलॉन मस्क की जो स्टार लिंक है, जिसके तहत सीधे सीधे सैटेलाइट से इंटरनेट आना है, उसके साथ कोलैबोरेट कर रही है या फिर फंड रेज कर रही है स्टार लिंक के साथ में। बट अल्टीमेटली आज के दिन कंपनी ने खुद इसको मना किया है और जो क्लैरिफिकेशन जो दिया है कि इस तरह की कोई भी टॉक्स फ़िलहाल एलॉन मस्क की कंपनी टेस्ला या फिर स्टारलिंक के साथ नहीं चल रही हैं। और स्टॉक आज के दिन करीब छः परसेंट के आसपास डाउन था। लेकिन दोस्तों मेरे हिसाब से there is no smoke without fire, तो uh, थोड़ा सा वेट करें। अदरवाइज़ स्टॉक में तो थोड़ा सा प्रेशर दिखाई पड़ रहा है, बट मैं तो ना तो इसमें इन्वेस्टेड हूँ और ना ही इन्वेस्टमेंट करने की किसी uh, इच्छा को रखता हूँ। एक स्टॉक ज़रूर है दोस्तों जिसमें कि मैंने इन्वेस्टमेंट किया था। स्टॉक का नाम है आलोक इंडस्ट्रीज। स्टॉक को मैंने बाय किया था 18 के प्राइस पे। Those people who are my members they know it very very well. Although stock को हमने एग्जिट कर दिया था एट द प्राइस ऑफ 22, क्योंकि 22 हमारे टारगेट्स थे। लेकिन स्टॉक आज के दिन वाह, stock just ran like a fire, क्योंकि इसमें आज के दिन गुड न्यूज़ आई है। और गुड न्यूज़ ये आई है कि वैसे मैं इस, इस तरह की कुछ गुड न्यूज़ का वेट कर रहा था, बट uh, मेरे टारगेट्स निकल आए तो मैंने टाइम से प्रॉफिट को बुक करके अपना कैश फ्री किया। आज के दिन गुड न्यूज़ ये है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने तैंतीस सौ करोड़, थर्टी थ्री हंड्रेड करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है इन आलोक इंडस्ट्रीज़। तो जिनको पता नहीं उनको बता देना चाहते हैं कि आलोक इंडस्ट्री रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की ही सब्सिडरी है जो कि टेक्सटाइल के बिजनेस को ध्यान में रख करके काम करती है। Through non convertible redeemable preferential shares के थ्रू उन्होंने तैंतीस सौ करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट किए हैं in Alok Industries. Very positive news, क्योंकि दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्रीज़ अगर तैंतीस सौ करोड़ रुपए लगा रही है तो उसको मालूम है कि इससे इससे अच्छा खासा रिकवरी की जा सकती है। स्टॉक वाज अप 21%। मेरे हिसाब से स्टॉक में जो पॉजिटिव मोमेंटम है आगे भी कंटिन्यू रह सकता है। जिन लोगों ने अट्ठारह रुपये पे बाय करके होल्ड कर रखा था, बहुत ही मुबारकबाद आप सभी लोगों को। अपना काम दोस्तों क्या है, टाइम से प्रॉफिट को बुक कर लेना। हाँ, अगर ये स्टॉक फिर से एंट्री देगा तो will definitely look to enter it again, क्योंकि स्टॉक ऐसा लग रहा है कि stock is likely to go towards the twenty eight thirty zone very soon. दोस्तों वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया है do not forget to smash the like button and do share with your friends, and until then bye.